Good morning students. Today in class 6 chapter 5 of history Vedic Age. तो what is the Vedic Age इस चैप्टर में पढ़ेंगे वैदिक काल क्या था। तो the origin of the Vedic Age in India इस चैप्टर में जानेंगे इंडिया में वैदिक एज की शुरुआत कैसे हुई थी। India's connection with Indo European language, तो इंडो यूरोपियन लैंग्वेज से भारत का क्या कनेक्शन रहा है, ठीक है। The distinction between the four Vedas, चारों वेदों में क्या भेद है, डिफरेंस है। Religion and society as depicted in the Rigveda, Rigveda में धर्म और सोसाइटी किस तरह वर्णित हैं, ठीक। The life of people who lived centuries ago, centuries पहले लोगों का जीवन कैसा था। Through megaliths, megaliths is the age of the stone. Various aspects of life at Inamgaon village in the Chalcolithic age, तो इनामगांव विलेज के अलग अलग एस्पेक्ट लाइफ के जानेंगे हम। तो first of all we are looking that it is well known fact that literature produced during a period in time serves as a window into, तो उस टाइम के समय में लिटरेचर ने क्या प्रोड्यूस किया, लाइफ्स ऑफ द पीपल, लोगों का life, society, culture during that period. तो उस पीरियड में लिटरेचर ने ये बात सब जानते हैं कि as a window in the lives of people, लोगों की लाइफ, सोसाइटी और कल्चर के बारे में उस पीरियड में लिटरेचर ने प्रोड्यूस किया। In India the Vedas figure among, India में वेद उन फिगर्स में आते हैं, सच लिटरेरी वर्क, ऐसे लिटरेरी वर्क्स में वेद आते हैं जो एक साहित्य ने उस पीरियड के बारे में बताया। They tell us about life of during 1500 से 500 बीसी के बीच के टाइम को वो बताते हैं। This period is known as the Vedic age, इस पीरियड को वैदिक एज कहा जाता है। Because the Vedas were written during this period, क्योंकि इस पीरियड के दौरान वेद लिखे गए थे। This period also saw the flourishing culture, इस पीरियड ने फ्लरिशिंग कल्चर को भी देखा है। प्रोपाउंडेड बाय द वेदास, वेदों में जो कल्चर फैली हुई थी उसको देखा। तो हम बात करेंगे 1500 से 500 बीसीई के बीच की। तो टॉपिक फर्स्ट है देखिए, beginning of the Vedic age, Vedic age शुरुआत कैसे हुई। The Vedic age began after the end of the Indus Valley civilization, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के एंड होने से, एंड होने के बाद कह सकते हैं वैदिक एज की शुरुआत हुई। The culture of this age referred to, इस एज की culture referred to as the Vedic culture, तो उसको वैदिक कल्चर कहा जाता है। Was centred in the northern and north western part of the Indian subcontinent, जो नॉर्दर्न और नॉर्थ वेस्टर्न भारतीय सब कॉन्टिनेंट के पार्ट में फैली हुई थी, यानी केंद्रित थी एक तरह से। The early phases of the Vedic age saw, तो वैदिक एज के स्टार्टिंग फेजेस ने क्या देखा, the formation of various kingdoms, तो अलग-अलग राज्यों का निर्माण हुआ। इन इट्स लेटर फ़ेज़ के बाद के समय में क्या था? The Mahajanapada came into being, Mahajanapada came into being यानी के सामने आए, which were succeeded by the Maurya empire after the Vedic age. तो वैदिक एज के बाद जिन पर मौर्य एम्पायर ने सफलता प्राप्त की। ठीक, the Vedic age began with the arrival of people from Central Asia. तो वैदिक एज की शुरुआत सेंट्रल एशिया से आए लोगों के साथ हुई। At the to the Sapta Sindhu region of the Indian subcontinent. तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट का सप्त सिंधु जो क्षेत्र था उसके अंदर उन उस क्षेत्र में जो सेंट्रल एशिया लोग आए थे वहाँ से वैदिक एज की शुरुआत हुई थी। These people were called Aryans. तो इन लोगों को आर्यन कहा जाता था। यानी Sapta Sindhu refers to the land of seven rivers. तो सप्त सिंधु सेवन रिवर्स की भूमि कही जाती थी। And is mentioned in Vedic literature and Zend Avesta, जो वैदिक लिटरेचर में और ज़ेंद अवेस्ता ग्रंथों में इसका वर्णन है। यानी सप्त सिंधु प्रदेश जो सेवन रिवर्स का क्षेत्र था। The latter is the sacred book of Zoroastrianism. तो उसके बाद जो एक पवित्र पुस्तक में भी इसका वर्णन है, जो नेम है जिस पुस्तक का, जोरोस्ट्रियनिज्म। ठीक है, दिस रीजन एक्सटेंडेड फ्रॉम, तो ये क्षेत्र कहाँ तक फैला था? Gandhara, now in north western Pakistan to Kurukshetra. तो गांधार से कुरुक्षेत्र तक फैला था इन प्रेजेंट डे हरियाणा, और प्रेजेंट में ये हरियाणा में है। नेक्स्ट लाइन को देख फिर जानते हैं। The seven rivers of Sapta Sindhu were Saraswati. तो सेवन रिवर्स कौन कौन सी थी सप्त सिंधु की? Saraswati, Sindhu and five tributaries of Sindhu. और सिंधु की पाँच सहायक नदियाँ जो थीं, जिनमें नाम है देखिए शतुद्रु, नाव सतलज, विपाशा, अस्किनी, नाव चेनाब कहते हैं इसको, पुरुषोनी जिन्हें रावी कहा जाता है, और वितास्ता इसे झेलम कहा जाता था। तो ये सात रिवर्स थीं जिन्हें सप्त सिंधु कहा जाता था।